दो लाख रुपए का चेक बाउंस होने के मामले में एक महिला अधिवक्ता की पुत्र को फर्जी मुकदमे दर्जकर फसा रही है इस प्रकरण में अधिवक्ता की तरफ से दिये गए प्राहतना पत्र पर कोट ने तत्कालीन इंस्पेक्टर सिकंद्रा समित दस पुलिस कर्मियों के खिलाफ धोकादड़ी का मुकदमा दर्जकर ने के आदेश दिये हैं सेक्टर आठ हवास विकास कॉलोनी जगदीशपुरा की रहने वाली मुनेश कुमारी ने अपने पिता अधिवक्ता राधा बल्लव के माध्यम से स्पेशल जट दस्यू प्रभावी कोट में प्रातना पत्र दिया था उसमें कहा गया की वादिया के पुत्र पारस अधिया था उसमें भी वादिया के पुत्र ने जमानत करा ली थी वादिया का कहना है कि उसके पुत्र पारस ने दोलाग रुपे शिल्पी दुबे के पिता को 2016 में आटो खरीदने के लिए उधार दिये थे बाद में शिल्पी दुबे के पिता ने चेक से भुक्तान किया बैंक में लगाने पर चेक बाउस हो गया था उसका मुकदमा कोर्ट में विचारा धीन है शिल्पी दुबे तरह तरह के हदकंडे अपना कर मुकदमा वापस लेने का दवा बना रही थी वादिया का कहना है कि 16 अप्रेल को पुलिस कर्मी असलहों से लेस हो कर उसकी घर में गुसाए और पारस को पकड़ का ले गए इसके साथ ही मोबाइल और तक्ये की नीचे रखे रुपए भी ले गए थे इसकी वीडियो गिराफी वादिया ने कोट में पेश की थी इसकी विवेचना इंस्पेक्टर उत्तम चंद पटेल को सौपी गए थी इंस्पेक्टर उत झाल